Hi guys, welcome back to Fat to Awesome. मैं हूं सुगम और मेरे चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरा आज का टॉपिक फिर से एक वेट लॉस का टॉपिक है। और फ्रेंड्स, जो इस बार मैंने वेट लॉस के लिए जो चीज़ चुनी है वो बहुत ही ईजिली अवेलेबल है आपके मार्केट में, क्योंकि बहुत से लोगों ने मुझसे शिकायत की है कि उन्हें वो चीज़ नहीं मिलती है या फिर ऑनलाइन वो नहीं मंगवा पाते हैं। इसीलिए मैंने ये रास्ता चुना है कि आपको कोई ऐसी चीज़ बताएं जो ईजिली मार्केट में अवेलेबल हो और सेकेंड चीज़ जो बहुत ही कॉस्ट में कम हो। और इस ड्रिंक की जो कीमत है वो मात्र तेईस रुपये है और आपको किसी भी स्टोर पे ये इंग्रेडिएंट मिल जाएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात ये होती है कि जब हम कोई भी जंक फूड खाते हैं या इस तरह की ऑयली चीज़ खाते हैं तो वो हमारी बॉडी को उसे पचाने में बहुत सारी मेहनत की ज़रूरत पड़ती है। और जब वो मेहनत करती है तो उस समय वो हमारी बॉडी में बहुत सारी गंदगी भी छोड़ देती है, क्योंकि मेहनत करने में जो भी चीज़ें निकलती हैं तो वो जाके हमारी बड़ी आंत में फंस जाती है, जिससे कि क्या होता है, बहुत सारी बीमारियों को जन्म होता है, बहुत सारे कीड़े मकोड़े वहाँ पे जन्म लेते हैं, जिससे कि और दूसरी तरह की बीमारियाँ हमें लगती हैं और हमारे ब्लड में जो भी गंदगी है वो होती है, डिटॉक्सिफिकेशन नहीं हो पाता है हमारी बॉडी का। तो इसीलिए मैंने इस इंग्रेडिएंट को चुना है जिससे कि आपकी बॉडी का जो भी गंदगी है, जो भी पेट में जो भी पुरानी से पुरानी कब्ज है और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी अगर आपको रहती है तो वो भी इससे जाएगी। तो इस तरह से ये आपकी बॉडी पे काम करेगा। फ्रेंड्स, क्या होता है कि जब हम बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं या फिर हम कोई चीज़ खाते हैं, कोई भी न्यूट्रिशन वाली या फिर कोई भी चीज़ खाते हैं, तो उसके जो मिनरल्स हैं वो हमारी बॉडी अवशोषित नहीं कर पाती है और वेस्ट चीज़ें हमारी बॉडी में रहती हैं, जिससे कि क्या होता है कि हमें बार बार भूख लगती है, क्योंकि उसने हमारी बॉडी ने न्यूट्रिशन वाली चीज़ें तो उसे गेन ही नहीं की, तो इससे क्या है, हमें बार बार भूख लगती है और जब हम खाएंगे तो हमारा वेट ऑटोमेटिक गेन होगा। इसीलिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बॉडी को पूरी तरह से क्लीन होना चाहिए। जब वो क्लीन होगी तो आप जो कुछ भी खाएंगे तो उसकी हंड्रेड परसेंट आपको विटामिन्स मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट आपकी बॉडी मिनरल्स को भी अवशोषित करेगी। इसीलिए इस ड्रिंक को आज मैं लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो।
चूर्ण लेना है। फ्रेंड्स, त्रिफला जिसे आयुर्वेद में अमृत भी कहा जाता है, त्रिफला को आयुर्वेद में दूध के समान भी माना गया है, माँ के दूध के समान भी माना गया है। यदि आपके पास त्रिफला है तो आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसका सार यह है कि जिस तरह से माँ अपने बच्चों की देखभाल करती है, उसी तरह त्रिफला शरीर के आंतरिक अंगों की देखभाल कर सकता है। तो यहाँ पे मैं पतंजलि का त्रिफला चूर्ण ले रही हूँ और जिसकी कीमत तेईस रुपये है। तो इससे सस्ता वेट लॉस का जरिया आपको कोई भी नहीं मिलेगा। तो आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। यहाँ पे मैं एक कप वाटर ले रही हूँ। इसका मेज़रमेंट यही है। अगर आप एक ग्लास पानी ले रहे हैं तो आपको दो ग्लास पानी बाद में एक ग्लास और डालना चल पड़ेगा, उतना आप पी भी नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे मैं एक कप ही पानी ले रही हूँ और अगर आप नाप से बोलेंगे तो ये डेढ़ सौ ग्राम पानी है, यानी कि वन फिफ्टी एम एल आपको पानी लेना है या फिर एक कप। तो आपको यहाँ पे लगभग दो चम्मच त्रिफला चूर्ण को रात भर ऐसे ही सोक करके रख देना है। रात भर इसको ऐसे ही रख देना है जिससे जो भी इसमें है वो अच्छे से इस पानी में सारे एक्सट्रैक्ट आ जाएं और सब कुछ गल जाए। तो यहाँ पे मैं इसे रात भर के लिए ऐसे ही रख दूँगी। तो इसे आपको रात भर के लिए ऐसे ही रख देना है। इसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग आपको इसे एक पैन में डालना है और इसके बाद एक कप वाटर आपको और लेना है। और जो कुछ भी इसके नीचे बैठा है उसे आप स्पून की हेल्प से पूरा हिला के इसे आप अब आपको नेक्स्ट क्या करना है कि इसे चढ़ा दीजिए और जब तक ये एक कप ना रह जाए आपको धीमी आँच पे इसे रखना है। तो आपको इसे तब तक पकाना है जब तक ये एक कप ना रह जाए, यानी कि एक कप पूरी तरह से जल जाए। तो इसे आपको तब तक ही पकाना है। फ्रेंड्स, त्रिफला तीन प्रकार की जड़ी बूटियों से बना होता है और यह हमारी आंतरिक सफाई को बढ़ावा देता है और जो भी हमारी बॉडी में जमाव या अधिकता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है उसे कम करता है और पाचन तंत्र और पोषक तत्वों के सम्मिलन को बेहतर बनाता है। फ्रेंड्स, आयुर्वेद का यह त्रिफला जो चूर्ण होता है यह हमारे वात पित्त तीनों दोषों को दूर करने वाला है और ये गुण दुर्लभ होता है और बहुत ही कम औषधियों में भी यह गुण। फ्रेंड्स, आपके मन में बहुत सारे ऐसे सवाल चलते होंगे कि त्रिफला हमारे वज़न को कैसे कम करेगा और बहुत से लोग शायद इसकी बेनिफिट जानते भी हों, लेकिन मैं यहाँ आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगी कि ये कैसे आपके वज़न को कम करता है। फ्रेंड्स, जब हम बहुत सारे जंक फूड या कुछ इस तरह की चीज़ें खाते हैं तो उसके लिए हमारे पेट को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, जिसके द्वारा पेट में काफ़ी वेस्ट मटेरियल इकट्ठा हो जाता है और वह हमारी बड़ी आंत में जमा हो जाता है और यह फंसा हुआ वे, वेस्ट पदार्थ अनेक तरह की बीमारियों और कीड़ों को जन्म देता है, जिससे स्वास्थ्य संबंधी कई तरह की बीमारियां पैदा हो जाती हैं और इसी से हमारे खून में टॉक्सिन अधिक पैदा हो जाता है। हालांकि ये चीज़ आपको सुनने में ना अच्छी लगे, लेकिन यदि आपका वेट कम करना चाहते हैं और अच्छा स्वास्थ्य रखना चाहते हैं तो आपको यह जान लेना ज़रूरी होगा कि यदि पाचन तंत्र खराब होगा और आपका शरीर न्यूट्रिशन की कम मात्रा मात्रा को कम से कम अवशोषित करेगा, चाहे आप जितना खाएं। इसके परिणाम स्वरूप आपको ज़्यादा भूख लगेगी और आपका वेट गेन होगा। इसके अलावा आप थकान महसूस करेंगे और किसी काम को करने में आपका मन भी नहीं लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे आ, मेरा जो है वो एक ग्लास वाटर बचा है, तो अब मैं इसे स्ट्रेन कर लूँगी। तो ये इस तरह से ही आपकी बॉडी को बहुत अच्छे से क्लींस करेगा। और फ्रेंड्स, वेट लॉस का सबसे पहला नियम यही है कि आपका पेट जो है पूरी तरह से सही होना चाहिए, कोई किसी भी प्रकार की कब्ज नहीं होनी चाहिए। तो ये जो ड्रिंक है वो रेडी है। आपको सुबह इसे खाली पेट लेना है और इसी तरह गरम-गरम आप इसे पीजिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा।
होप गाइज आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो प्लीज़ सबसे पहले लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। और जो लोग भी इस प्रॉब्लम को झेल रहे हो आपके फ्रेंड्स में, फ्रेंड सर्कल में, आपकी फैमिली में या फिर आपके मोहल्ले में या कहीं भी, उन्हें आप ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।